नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का stockly यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम यह चैनल में वीडियो पोस्ट करते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के स्टॉक रिकमेंडेशन की, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के शॉर्ट स्टॉक रिकमेंडेशन की। जो भी न्यूज़ में या ट्रेंड में स्टॉक्स या कंपनी चल रही, वो सभी कंपनीज के स्टॉक एनालिसिस करते हैं हम लोग, तो उसकी भी वीडियोस हम यह चैनल में पोस्ट करते हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारी बाकी की वीडियोस नहीं देखी है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के स्टॉक्स की, तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स मिल जाएंगे, आप वहां जाइए और बाकी वीडियोस देख लीजिए। इससे आपको बेनिफिट होगा और इससे आपकी इन्वेस्टमेंट दुगनी होने में भी मदद मिलेगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट का एक स्टॉक, उसी स्टॉक का उस, उसमें हम देखेंगे स्टॉक एनालिसिस क्या है, उसका फाइनेंशियल और टेक्निकल डेटा सब देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे फाइनेंशियल डिटेल्स, मतलब आपको वह स्टॉक में इन्वेस्ट कैसा करना है, किस प्राइस रेट आप रेंज में वो स्टॉक खरीदना है, स्टॉप लॉस क्या लगाना है, टारगेट प्राइस क्या रहेगा, कौन से टाइप के इन्वेस्टर के लिए कौन सा टारगेट प्राइस रहेगा, ये सभी बातें मैं डिटेल में बताऊंगा आपको। उसके बाद में मैं बताऊंगा मेरा पर्सनल ओपिनियन क्या है यह स्टॉक को लेकर। तो यह सब जानेंगे हम लोग आज के वीडियो में। दोस्तों, यहाँ तक वीडियो देख लिए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी हम आ गए हैं स्क्रीनर डॉट कॉम की स्क्रीन पर। अब जानेंगे कंपनी के स्टॉक का क्या है फाइनेंशियल और टेक्निकल डेटा, क्या है क्वार्टरली रिजल्ट, सब जानेंगे। तो कंपनी का मार्केट कैप है अड़तीस सौ छिहत्तर करोड़ का। आज की डेट में यह स्टॉक पाँच सौ सैंतीस रुपये के आसपास ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक का हाई है five ninety four rupees, लो है two ninety eight rupees. Stock का पीई है four point two six, book value है seven sixty nine rupees. Dividend yield की बात करें तो point forty seven percent, R O C fifteen point three percent, R O E sixteen point five percent, face value ten rupees. डेप्ट है कंपनी पे चार हजार इकतालीस करोड़ का, जो काफ़ी ज़्यादा है। Promoter holding forty four percent, डेप्ट to equity point seventy three, profit growth ninety one point four percent, ये ठीक ठाक दिख रहा है। C M P minus fourteen point five percent, return over three month fourteen point five percent, return over one year seventy three point two percent. Return काफ़ी अच्छा दिया है स्टॉक ने। यह है एक साल के ट्रेडिंग का स्टॉक का चार्ट। बाईस तेईस सितंबर 2020 को यह स्टॉक तीन सौ नौ रुपये पंचानवे पैसे पे ट्रेड होते हुए नजर आ रहा था। आज की डेट में 22 सितंबर 2021 को पाँच सौ छत्तीस रुपये पचहत्तर पैसे पे ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो point seventy times book value के ट्रेड होते हुए नजर आ रहा है। एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट देखने को मिले हैं। 21.94% का सी ए जी आर मेंटेन कर रखा है पिछले पाँच साल से। कॉन्स की बात करें तो पुअर सेल्स ग्रोथ है 6.91% पिछले पाँच साल से। लो रिटर्न ऑन इक्विटी हमें देखने को मिल रहा है 11.08% पिछले तीन साल से।
तो ये है कॉन्स। और अगर पीयर कंपैरिजन की बात करें तो ईपीएल लिमिटेड, पॉलीप्लेक्स का कॉरपोरेशन, जिंदाल पॉलीफार्म, कॉस्मो फिल्म्स जैसे कुछ जानी मानी कंपनी इसके कॉम्पिटिटर्स के लिस्ट में हमें देखने को मिल रही है। क्वार्टरली रिजल्ट की अगर बात करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्च 2021 में 509 करोड़ था, जून 2021 में चार करोड़ हो गया है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर देखें तो मार्च 2021 में 336 करोड़ था और जून 2021 में 312 करोड़ हो चुका है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2021 में दो सौ पैंसठ करोड़ था और जून 2021 में दो सौ चौसठ करोड़ हमें देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस की अगर बात करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्च 2020 में एक हज़ार इक्यासी करोड़ था और मार्च 2000 मार्च 2020 में एक एक हज़ार इक्यासी करोड़ था और मार्च 2021 में 1805 करोड़ हो चुका है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो चार सौ इक्यासी करोड़ था मार्च 2020 में और मार्च 2021 में 1142 करोड़ हो चुका है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 370 करोड़ था मार्च 2020 में और आठ करोड़ हो चुका है मार्च 2021 में। अगर कंपाउंड अगर हम बाकी परसेंट्स की बात करें तो कंपाउंड सेल्स ग्रोथ है 10 साल का 10 परसेंट, पाँच साल का 7 परसेंट, तीन साल का 9 परसेंट। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो 10 साल का 2 परसेंट, पाँच साल का 22 परसेंट, तीन साल का उनचालीस परसेंट देखने को मिल रहा है। स्टॉक प्राइस सीएजीआर की बात करें तो 10 साल से 14 परसेंट, पाँच साल का 13 परसेंट, तीन साल का 21 परसेंट और एक साल का तिहत्तर परसेंट देखने को मिला है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 10 साल का 10 परसेंट, पाँच साल का 10 परसेंट, तीन साल का 11 परसेंट और पिछले साल का 16 परसेंट हमें यहाँ देखने को मिल रहा है। हम बात कर रहे हैं uflex लिमिटेड की, जो कि मैन्युफैक्चरिंग और सेल्स के एंगेज है। फ्लेक्सिबल पैकेजिंग प्रोडक्ट और फ्लेक्सिबल पैकेजिंग के कुछ सॉल्यूशन से रिलेटेड यह कंपनी है uflex नाम का। इसमें हमें शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तीन से छः महीने के पीरियड के लिए। अगर हम लोग बाकी का देखें बैलेंस शीट तो टोटल लायबिलिटीज है आज की डेट में कंपनी के पास मार्च मार्च 2021 में ग्यारह हज़ार आठ सौ चौरासी करोड़ की टोटल लायबिलिटीज है और असेट्स की बात करें तो ग्यारह हज़ार आठ सौ चौबीस करोड़ के असेट्स हमें देखने को मिल रहे हैं। नेट कैश फ्लो की बात करें तो मार्च 2020 में 155 करोड़ था, मार्च 2021 में 216 करोड़ हो चुका है। और कैश कन्वर्शन साइकिल की बात करें तो मार्च 2020 में 79 था, मार्च 2021 में 84 हो चुका है और ये वैल्यू करोड़ में है। तो यह था यह कंपनी का फाइनेंशियल और टेक्निकल डेटा। अब हम जानेंगे इन्वेस्टमेंट डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों अभी हम जानेंगे इन्वेस्टमेंट डिटेल्स के बारे में। तो uflex का जो स्टॉक है आपको या तो ये सीएमपी पे खरीदना है या फिर पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच सौ पंद्रह रुपये की प्राइस रेंज में यह स्टॉक को आपको खरीदना है। आप अपनी कंडीशन के हिसाब से कितने भी स्टॉक्स खरीद सकते हैं, खरीदने की क्वांटिटी की कोई लिमिट नहीं है, लेकिन पाँच सौ रुपये से पाँच सौ पंद्रह रुपये की रेंज में यह स्टॉक को आपको खरीदना है। स्टॉप लॉस लगाना है आपको चार सौ पच्चीस रुपये। मार्केट के हिसाब से डेली क्लोजिंग बेसिस पे यह स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करके रखना है। टारगेट प्राइस रहेंगे छः सौ चालीस रुपये, छः सौ नब्बे रुपये और सात सौ अस्सी रुपये। तो छः सौ चालीस रुपये वह इन्वेस्टर के लिए प्राइस टारगेट है जो काफ़ी कम रिस्क लेना प्रेफर करते हैं। छः सौ नब्बे रुपये रेट प्राइस टारगेट रहेगा मॉडरेट रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स के लिए और सात सौ अस्सी रुपये प्राइस रेंज रहेगा अग्रेसिव या हाई रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स के लिए। तो आप कौन से कैटेगरी के इन्वेस्टर हो उस हिसाब से आप अपना टारगेट प्राइस का वेट कर सकते हैं। और यह स्टॉक आप खरीद के आपको कम से कम तीन से छः महीने तक के पेशेंटली होल्ड करना है। अगर होल्ड करते हैं तो ये तीनों टारगेट आपके हिट हो जाएंगे। तो दोस्तों एक महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप हमारी वीडियोस देख के कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इन्वेस्टमेंट करने के पहले आप खुद की तरफ से भी पहले उसका रिसर्च कीजिए, फाइनेंशियल टेक्निकल एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही कोई अपना इन्वेस्टमेंट वह स्टॉक में कीजिए। अगर आपको कोई भी फाइनेंशियल लॉस होता है तो उसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेंगे। दोस्तों यहाँ तक वीडियो देख लिए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपका कीमती समय आपने अभी तक के दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और तब तक हम मिलेंगे अगली वीडियो में अगले स्टॉक के साथ।